हेलो बच्चो कैसे हो आप सब बच्चो आज हम जीके पढ़ेंगे जीके में हमारा कौन सा टॉपिक है किचेन किचेन आप सब के गर में है ना बच्चो किचेन में कौन-कौन सी चीजें यूज होती है वो मैं आज आपको बताने वाली हूँ फर्स्ट पिक्चर है प्लेग, वाउ, ग्लास मिन्स थाली, कटोरी और ग्लास जिसमें हम खाना खाते हैं आपको पता है ना बच्चो नेक्स पिक्चर है कप और सोसर जिसमें हम चाय कॉफी पीते हैं नेक्स है पैन पैन में क्या बनता है बच्चो ममा रोटी बनाते हैं ना औ किशन में होता है डिस्सें घ arguYayas On किया जाता है और ये Sylinder जिसे हमें Chun सबको पता होगा जब बनते हैं ऑसे में खाना तो CT बहुत दूर तक रहे जेती है किे नेक्सटे Х bueno spiderSpar допर दूर को सजाए और दूड़र नेक्शन ट्रॉल somos आप nothing नेक्स्ट है जार, जार में मसाले, डाल, राइस, फ्लोर यह सब रखते हैं, वो जार के अंदर ही रखा जाता है, जिससे वो खराबना हो, नेक्स्ट है डिनर सेट, डिनर सेट पता है ने बच्चों क्या होता है, जिसमें हम खाना खाते हैं, जिसमें पूरा सेट होता है, जिस जिसे हम काटे चमज हिंदी में बोलते हैं. next is spoon, spoon तो सब को पता है है, spoon means चमज. next is knife, इससे दूर रहना बंचों इसे चाकू बोलते हैं, इसे सबजिया काटी जाती है. next is blender, जिसे बेशन, छास यह सब बनाते होंगे ममा फेट कर. नेश्ट है जग जग मिंस जिसमें पानी भरके हम स्टोर करके खाना खाने बैठते हैं तो लेकर बैठते हैं नेश्ट है प्लेयर्स मिंस पकड जिसे बरतन गरम हो तो उसे पकडने में यूज किया जाता है next is thermos, गरम पाणी, गरम चाय रख के हम store कर सकते हैं next is pot, pot तो सबको पता है, market में भी देखा होगा pot means घरा, जिसमें पानी ठंडा होता है, वो हम kitchen में रखते हैं next is pastri break और pastri roller, means बेलं और party जिसमें रोटिया बनती है next is scissor, scissor means catchy, वो तो पता ही होगा है ये सब आपने किचन में तो देखा ही होगा आज मैंने आपको इसके नाम भी बता दिये ओके बच्चो बाई